Welcome back guys, आज हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे ovulation day के बारे में और एक एक बात हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, जैसे कि ovulation day kya hota hai, ovulation day ko kaise pata karte hain और ovulation day को पता करने के हमें फ़ायदे क्या-क्या मिलते हैं। अब अगर फ़ायदे की बात हुई है तो क्यों ना इसे हम लोग पहले ही डिस्कस कर लें। तो देखिए, मान के चलो कि आप एक ऐसे कपल हैं जिनको अभी प्रेगनेंसी प्लान नहीं करनी है। हो सकता है कि आप एक न्यू मैरिड कपल हैं या हो सकता है कि आपके पास एक बेबी पहले से है और अभी आपको आगे की जो प्रेगनेंसी है वो अभी प्लान नहीं करनी है, आप नहीं चाहते हैं कि अभी बच्चा हो। तो ऐसी स्थिति में क्या होता है कि अक्सर लोग गोलियां लेते हैं, दवाइयाँ लेते हैं, जैसे कि गर्भ निरोधक गोलियां, या फिर वो इंजेक्शन लगवाते हैं, या फिर वो आपातकालीन अवस्था में जो दवाइयाँ ली जाती हैं, इमरजेंसी कॉन्ट्रासेप्टिव पिल, जैसे अनवांटेड 72 या आई पिल, ऐसी टैबलेट्स लेते हैं। अब जब आप ऐसी दवाइयाँ लेते हैं तो उनके साइड इफ़ेक्ट्स देखने को मिलते हैं। अब मैं आपको ये समझाने जा रहा हूँ इस वीडियो में कि आपको इन दवाइयों का उपयोग करने की ज़रूरत ही नहीं है। क्यों? क्योंकि अगर आपको ovulation day का पता है तो आप बहुत ही आसानी से प्रेगनेंसी से बच सकते हैं। कैसे, वो हम लोग वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। इसी प्रकार अगर आप एक ऐसे कपल हैं जिनको अब बच्चा चाहिए, जिनको प्रेगनेंसी कंसीव करनी है, और अगर आपको ovulation day का पता है तो आप बहुत ही आसानी से प्रेगनेंसी कंसीव कर सकती हैं। कैसे, वो हम लोग वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। इसी प्रकार अगर आप एक लड़की हैं या महिला हैं और आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है ये कि आपको ovulation कौन सी तारीख को होना है या ovulation day आखिर होता क्या है, तो इसके आपको बहुत नुकसान होंगे। क्यों? क्योंकि ovulation के टाइम जो महिला का या लड़की का प्राइवेट पार्ट है उससे वजाइनल सिक्रेशंस काफ़ी इंक्रीज हो जाती हैं, बढ़ जाती हैं, मतलब कि जो सफ़ेद पानी है उसकी मात्रा बढ़ जाती है जब ovulation होता है। अब अगर आप एक ऐसी लड़की हैं या महिला हैं जिनको ovulation day का ही नहीं पता, तो आपको इस बात का भी आइडिया नहीं रहेगा कि ovulation के टाइम जो सफ़ेद पानी है उसकी मात्रा बढ़ती है, तो आप उस समय ये समझेंगे कि आपको बीमारी हो गई है, जैसे कि लुकोरिया। लेकिन अगर आपको ovulation day का पता है तो आप बहुत ही आसानी से ये अनुमान लगा लेंगी कि ovulation के टाइम ये जो वजाइनल डिस्चार्ज बढ़ा है ये ovulation की वजह से है, ना कि किसी बीमारी की वजह से। तो आपको ovulation day का पता होना चाहिए। तो इस वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है। इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो ovulation day है ये कितने दिन तक रहता है, ovulation day के कितने दिन बाद प्रेगनेंसी होती है, ovulation day होने पर कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं और ovulation day को आप कैसे ovulation टेस्ट kit से पता कर सकते हैं। तो ये सारी जानकारियां मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को बिना किसी देरी के।
तो गाइस देखिए, ovulation day को अगर मैं आपको बिल्कुल आसान भाषा में, देसी भाषा में समझाऊं तो ovulation day एक ऐसा दिन होता है जब किसी लड़की या महिला की अंडेदानी से अंडा फूटकर बाहर निकलता है। इसे और अच्छे से समझाऊं तो ये डायग्राम देखो, ये आपको बच्चेदानी दिख रही है जिसको इंग्लिश में यूट्रस बोलते हैं। इसके साथ ये जो पाइपें हैं इसको फैलोपियन ट्यूब बोलते हैं और ये अंडेदानी है जिसको इंग्लिश में ओवरीज बोलते हैं। दोनों साइड एक एक अंडेदानी होती है, राइट साइड और लेफ्ट साइड। इसी अंडेदानी से अंडा फूटकर बाहर निकलता है जिसको हम लोग ovulation day बोलते हैं। अब होता ये है कि जब किसी लड़की या महिला को पीरियड्स की ब्लीडिंग शुरू होती है, जिसे हम लोग हिंदी में मासिक धर्म में होने वाला रक्तस्राव बोलते हैं, तो ये जब ब्लीडिंग होती है तो इसके लगभग फोर्टीन्थ डे के आसपास महिला की एक अंडेदानी में से एक अंडा फूटकर बाहर निकलता है। जब ये अंडा फूटकर बाहर निकला तो इसको हम लोग ovulation day बोलते हैं। जिस दिन ये अंडा फूटकर बाहर निकलता है वो उस महिला का ovulation day होता है। अब इस चीज़ को मैं और आसान शब्दों में बताऊं तो ये बच्चेदानी की एक डम्मी है। सपोज करो कि ये किसी लड़की या महिला की बच्चेदानी है। बच्चेदानी के साथ ये क्या बताई थी मैंने, फैलोपियन ट्यूब बताई थी ना दोनों साइड में, याद है ना आपको? इतनी जल्दी भूले तो नहीं हो। अब ये जो फैलोपियन ट्यूब है इसके नीचे क्या बताई थी, ये अंडेदानी होती है, दोनों साइड एक एक अंडेदानी है। तो जब किसी लड़की को, महिला को पीरियड्स शुरू हुए, ब्लीडिंग शुरू हुई, तो उसके 14 दिन के आसपास महिला की एक अंडेदानी, या तो इस अंडेदानी से या फिर इस अंडेदानी से एक अंडा फूटकर बाहर निकला, उसको क्या बोलेंगे, ovulation day बोलेंगे। ये जो अंडा फूटकर बाहर निकला ये कहाँ जाएगा, फैलोपियन ट्यूब में जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर ये 24 घंटे तक अवेलेबल रहता है। अब कुछ लोग बोलते हैं कि सर 24 घंटे के बाद क्या होता है, तो देखिए जो अंडा है, जो ओवम है, उसका जीवन काल मात्र 24 घंटे का होता है, उसके बाद ये डीजनरेट हो जाता है। आसान शब्दों में समझ लो कि इसकी मृत्यु हो जाती है। अब वीडियो के शुरुआत में मैंने आपको क्या बताया था, मैंने आपको बताया था कि अगर आपको ovulation day का पता है तो आप बहुत ही आसानी से प्रेगनेंसी कंसीव भी कर सकते हो और प्रेगनेंसी से बच भी सकते हो। लेकिन कैसे? वो ऐसे कि ये जो अंडा है ये फैलोपियन ट्यूब में ऐसे ही नहीं रहता है, ये 24 घंटे तक किसी स्पर्म के आने का वेट करता है कि कोई स्पर्म आए और उसको आकर फर्टिलाइज कर दे। उस समय पर अगर कोई कपल है जिनको प्रेगनेंसी कंसीव करनी है तो वो अगर फिजिकल रिलेशन रखते हैं तो जो पुरुष का स्पर्म है वो इस ओवम से आके मिलता है, उसको वो फर्टिलाइज कर देता है। तो जैसे ही ये अंडा फर्टिलाइज होता है तो इसको कम से कम 5 से 7 दिन लगते हैं बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट होने में। तो जैसे ही ये फर्टिलाइज अंडा बच्चेदानी में जाकर इम्प्लांट होता है तो इसको हम लोग इम्प्लांटेशन बोलते हैं।
देसी भाषा में, आसान भाषा में हम लोग बोलेंगे कि आपको गर्भ धारण हो गया है। तो यहाँ पर जो बात ध्यान देने वाली है वो ये है कि जब तक एग और स्पर्म का मिलन नहीं होता है तब तक किसी भी लड़की या महिला को गर्भ धारण नहीं हो सकता है। अब आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी कि अगर ओवम 24 घंटे तक ही जिंदा रहता है तो इसका मतलब तो यही है कि महीने में सिर्फ 24 घंटे ही हैं जब आप प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हैं। या कुछ लोग ये सोच रहे होंगे कि सिर्फ एक ही दिन ऐसा होता है जब आपको फिजिकल रिलेशन नहीं बनाना है, बाकी दिनों पर अगर फिजिकल रिलेशन बनाएंगे तो प्रेगनेंसी नहीं होगी। अगर ऐसा कुछ सोच रहे हो तो बिल्कुल गलत सोच रहे हो। क्यों? क्योंकि जो पुरुष का स्पर्म है वो फीमेल बॉडी में पाँच दिनों तक जिंदा रह सकता है। अगर मैं आपको इस बात को और अच्छे से एक्सप्लेन करूं तो मान के चलो कि किसी भी लड़की या महिला को 10 तारीख को ovulation होना है। अब ये जो लड़की है या महिला है, इनका ये सोचना है कि ovulation तो 10 तारीख को होगा और अगर 10 तारीख को वो फिजिकल रिलेशन नहीं रखेंगे तो उनको प्रेगनेंसी भी नहीं होगी। अब उन्होंने जो फिजिकल रिलेशन है वो उसी मंथ की 6 तारीख को बनाया। अब अगर ये जो लड़की है या महिला है उस मंथ की 6 तारीख को फिजिकल रिलेशन बना रही है तो भी उनको प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। क्यों? क्योंकि जो स्पर्म है फीमेल बॉडी में 5 दिन तक जिंदा रहेगा और 10 तारीख को जब ovulation होगा तो जो स्पर्म है वो ऑलरेडी वहाँ मौजूद होगा उस एग को फर्टिलाइज करने के लिए। तो ऐसी स्थिति में किसी भी लड़की या महिला को प्रेगनेंसी कंसीव हो सकती है। तो यहाँ पर दो बातें हैं। पहली बात तो ये कि आपके पास टोटल 5 दिन होते हैं जब आप प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हो, और दूसरी तरफ जिन भी लोगों को प्रेगनेंसी नहीं चाहिए, जिनको प्रेगनेंसी कंसीव नहीं करनी है, वो इन 5 दिनों पर फिजिकल रिलेशन बनाना अवॉइड करें। बाकी दिनों पर आप अगर फिजिकल रिलेशन बनाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर स्पर्म अंदर भी चला जाता है तो वो प्रेगनेंसी कोज नहीं कर सकता है, उससे प्रेगनेंसी नहीं होगी। क्योंकि प्रेगनेंसी के लिए, जैसा मैंने आपको पहले बताया कि प्रेगनेंसी के लिए स्पर्म और अंडे का होना ज़रूरी है। जब तक स्पर्म अंडे को आकर फर्टिलाइज नहीं करेगा तब तक किसी भी लड़की या महिला को गर्भ धारण नहीं हो सकता है। अब यहाँ पर आपके दिमाग में फटाफट बस एक ही बात आ रही होगी कि फिर ये ovulation day कब होगा। अब देखिए, ovulation day जो चीज़ है ना वो बहुत ही कैलकुलेशन वाला काम है। ये जब हम लोग कैलकुलेशन करते हैं, जब ये दिन हम लोग निकाल कर देते हैं किसी पेशेंट को, तो हम लोग उनको कुछ लक्षण भी बताते हैं ताकि उनको एक आइडिया मिल जाए कि ये जो डेट उनको डॉक्टर ने निकाल कर दी है वो सही डेट निकाल कर दी है। उनके बॉडी में कुछ लक्षण भी दिखाई देते हैं जो कि बताते हैं कि इन दिनों पर उनको ovulation हो रहा है। तो सबसे पहले तो आपको ये जानना जरूरी है कि ovulation होने पर बॉडी में कौन-कौन से लक्षण दिखाई देते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि ये जो ovulation के लक्षण हैं ये पूरे महीने दिखाई देते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
ये जो लक्षण हैं ये कुछ विशेष दिनों पर दिखाई देते हैं। जैसे कि अगर मान लो किसी भी महिला की जो पीरियड साइकिल की लेंथ है वो 28 दिनों की है तो उनको लगभग फोर्टीन्थ डे के आसपास ovulation के लक्षण दिखाई देंगे। अब ये जो पीरियड साइकिल की लेंथ है उसमें आप कंफ्यूज मत होना, उसको निकालना भी बहुत ही आसान है। मान लो कि किसी भी लड़की या महिला को एक तारीख को पीरियड्स आए और अगली बार जो उनको पीरियड्स हैं वो उसी मंथ की 30 तारीख को आए, तो ये जो 30 दिन है ये इनके पीरियड साइकिल की लेंथ है, ठीक है। मतलब कि जो मासिक चक्र है उनका 30 दिनों का है और जो ovulation के लक्षण हैं वो मासिक चक्र के मध्यम दिनों में दिखाई देते हैं। अब 30 दिनों की अगर पीरियड साइकिल की लेंथ है तो उसका आधा कर लो, 15 आता है, तो 15 दिन के आसपास महिला या लड़की को ovulation के लक्षण दिखाई देंगे। अब जो पहला ovulation का लक्षण है वो है ब्रेस्ट टेंडरनेस, मतलब कि ब्रेस्ट में दर्द होना, हल्का हल्का आपको दर्द हो सकता है। ovulation के टाइम आपको पेट में निचले भाग में दर्द हो सकता है। ये जो दर्द है निचले भाग में, या तो आपको राइट साइड हो सकता है या लेफ्ट साइड हो सकता है। क्यों हो सकता है? क्योंकि मैंने आपको वीडियो में पहले बताया कि किसी भी लड़की या महिला के शरीर में दो अंडेदानी होती है, तो जिस भी अंडेदानी से एग रिलीज होगा, जिस भी अंडेदानी से ovulation होगा, उस अंडेदानी की साइड आपको दर्द होगा। दर्द के साथ आपको क्रैम्पिंग हो सकती है। ovulation के टाइम आपको नोजिया, वोमिटिंग भी हो सकता है, आपको पेट में गैस भी बन सकती है। इसके अलावा जब ovulation हो जाता है तो महिलाओं का जो बेसल बॉडी टेम्परेचर है वो एक से दो डिग्री फ़ारेनहाइट इंक्रीज हो जाता है, लेकिन ये ovulation के बाद की निशानी। इसके अलावा जो सबसे सटीक निशानी है ovulation होने की, वो मैंने आपको पहले ही बता दी, वो है वजाइनल सिक्रेशंस, मतलब कि प्राइवेट पार्ट से जो सफ़ेद पानी है उसकी मात्रा बहुत इंक्रीज हो जाती है। इतनी इंक्रीज हो जाती है कि जो अंडरगारमेंट्स हैं वो गीले हो जाते हैं और उस टाइम पर लड़कियों को या महिलाओं को बहुत इरिटेशन होती है, बहुत गंदा फील भी होता है। और ये जो वजाइनल सिक्रेशंस हैं, इससे आप थ्रेड टेस्ट करके भी ये पता कर सकते हैं कि ये जो वाइट डिस्चार्ज है ये ovulation की वजह से है या किसी और वजह से। तो ये कुछ मुख्य लक्षण मैंने आपको बताए जो कि ovulation के टाइम किसी भी लड़की या महिला के शरीर में देखने को मिलते हैं। अब बात आती है कि हम लोग कैलकुलेट कैसे करते हैं कि किस महिला को कब ovulation होगा। अब देखिए, जो ovulation date निकालने वाली बात आती है तो ये एक प्रोफेशनल काम है जो कि डॉक्टर करते हैं और आपकी पूरी डिटेल्ड हिस्ट्री उनके पास होती है। अब अगर आप ये चाह रहे हैं कि इस वीडियो में मैं आपको ovulation date निकाल कर बताऊं आपकी कि आपको कौन सी तारीख को ovulation होगा, तो वो बताना पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि मुझे नहीं पता कि आपकी उम्र कितनी है, मुझे नहीं पता कि आपका बॉडी वेट कितना है, मुझे नहीं पता कि आपकी जो पीरियड साइकिल की लेंथ है वो कितनी है, मुझे नहीं पता कि आप कोई दवाई ले रहे हो या नहीं ले रहे हो, आपकी हेल्थ का नहीं पता, आपकी मेंटल हेल्थ का नहीं पता, आपकी फिजिकल हेल्थ का नहीं पता, ये भी नहीं पता कि आप कौन से मौसम में इस वीडियो को देख रहे हैं, क्योंकि ये जो सारे फैक्टर हैं ये ovulation को डायरेक्टली इफेक्ट करते हैं। लेकिन वीडियो के शुरुआत से ही मैं आपको बोलता आया हूँ कि ovulation day के बारे में मैं आपको बताऊंगा, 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 तो मैं आपको एक रफ आइडिया दे देता हूँ। इस चार्ट को देखो, इस चार्ट को मैंने बहुत ही मेहनत से बनाया है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए जो कि प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं। इस चार्ट में जो पीरियड साइकिल की लेंथ है वो पीरियड साइकिल की लेंथ आपको चुननी है, जो भी आपकी पीरियड साइकिल की लेंथ है। अब ये जो दिन है, मान के चलो कि अगर आपकी पीरियड साइकिल की लेंथ, आपकी या आपके पार्टनर की पीरियड साइकिल की जो लेंथ है वो 28 दिनों की है, तो ये जो 11 हैं ये पीरियड का 11वां दिन है, तो 11वें दिन से आपको अगले 5 दिनों तक फिजिकल रिलेशन बनाना है अगर आप प्रेगनेंसी कंसीव करना चाहते हैं। क्यों? क्योंकि आने वाले ये जो अगले 5 दिन हैं, इन 5 दिनों पर आपको ovulation होने के जो चांसेस हैं वो मैक्सिमम रहेंगे। इस बीच आपको जो ovulation के साइनो सिम्टम्स हैं वो भी देखने को मिलेंगे। तो ऐसे आप लोगों को एक आइडिया भी मिल जाएगा इन साइनो सिम्टम्स को पहचान कर कि आपको इन तारीखों पर ovulation हो रहा है या नहीं हो रहा है। दूसरी तरफ जिन लोगों को प्रेगनेंसी प्लान नहीं करनी है, जो अभी प्रेगनेंसी से बचना चाहते हैं, वो इन 5 दिनों पर फिजिकल रिलेशन ना बनाएं। बाकी दिनों पर अगर आप फिजिकल रिलेशन बनाएंगे तो आपको प्रेगनेंसी नहीं होगी। अब आगे हम लोग डिस्कस करते हैं कि ovulation day को पता करने का सबसे परमानेंट तरीका जो यूरिन ovulation टेस्ट किट है उसको कैसे यूज़ करते हैं। तो देखिए, ये जो यूरिन ovulation टेस्ट किट है ये यूरिन प्रेगनेंसी टेस्ट कार्ड की तरह ही होते हैं। इसमें भी यूरिन की ड्रॉप्स डालते हैं, मतलब कि पेशाब की बूंदें ही डालनी होती हैं। अब ये जो टेस्ट कार्ड हैं ये ovulation हार्मोन को पता लगाने का काम करते हैं, जिसे हम लोग लुटिनाइजिंग हार्मोन बोलते हैं, शॉर्ट में बोले तो एलएच हार्मोन। अब ये जो लुटिनाइजिंग हार्मोन है, एलएच हार्मोन है, ये ovulation से 24 घंटे पहले इसकी जो मात्रा है वो महिला के शरीर में बहुत तेज़ी से इंक्रीज हो जाती है और कुछ टाइम के बाद ये पेशाब के रास्ते से शरीर से बाहर भी आता है। ऐसी स्थिति में अगर आप पेशाब का सैंपल लेके ovulation की जांच करते हैं तो आपको टेस्ट कार्ड में दो लाइन दिखाई देती है, और अगर आपको इसमें दो लाइनें दिखाई देती हैं तो आपको अगले 24 घंटे में कभी भी ovulation हो सकता है। तो अगर आपको प्रेगनेंसी प्लान करनी है तो ये आपके लिए बहुत ही बेस्ट टाइम है फिजिकल रिलेशन बनाने का, जिससे आपको प्रेगनेंसी कंसीव हो जाएगी। तो ये था गाइज आज का हमारा टॉपिक। अगर आपको मेरी मेहनत पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर कोई बात रह गई हो जो मैंने आपको एक्सप्लेन ना करी हो तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ही है, कमेंट कीजिएगा, मैं उसको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। वहीं दूसरी तरफ अगर आपको कोई पर्सनल क्वेश्चंस पूछने हैं या मुझसे ही डायरेक्ट आपको बात करनी है तो व्हाट्सएप कंसल्टेशन के थ्रू आप मुझसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी आप लोगों के लिए काफ़ी यूजफुल और बेनिफिट रही होगी। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए stay healthy, stay fit. Thanks for watching this video.